हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छे रहे हों, खुश रहे हों। देखिए आज की वीडियो है, you know एक चैप्टर है गुरु नानक, यह है चैप्टर नंबर 11, यहाँ लिखा हुआ भी है class 5th Ibtadayi Urdu। तो इसका मैंने रीडिंग प्रैक्टिस ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसे देख सकते हैं मेरे चैनल पर आकर, ठीक है, class 5th का प्ले, प्ले लिस्ट खोल कर, ठीक है। तो हम आज करेंगे सॉल्यूशन और एक्सरसाइजेस का पूरा कंप्लीट आंसर्स देंगे, ठीक। तो इसके लिए you know आपको सारी वीडियो देखनी पड़ेगी, यानी कंप्लीट वीडियो देखनी पड़ेगी आखिर तक, ठीक है। तो शुरू करते हैं यहाँ से। गंगा जमनी, ये लफ्ज़ है, ये लफ्ज़ है गंगा जमनी, इसका मतलब है मिली जुली, ठीक है। जो लोग अब तक गंगा जमनी का मतलब नहीं जान पाए हों तो आज जान गए होंगे। गंगा जमनी यानी मिली जुली। तहरीक किसी ख़ास मकसद के तहत चलाई गई मुहिम, ठीक है, या आंदोलन, उसे बोलते हैं तहरीक, तहरीक, तहरीक है ना, और इंग्लिश में बोलते हैं रिवोल्यूशन, ठीक है। उसके बाद है गाइस you know जनूब, जनूब यानी दक्कन या दक्षिण या दक्षिण, ठीक है, एक ही बात है, ठीक, साउथ भी बोलते हैं इसको। उसके बाद गाइस you know पैरोकार, पैरोकार बोलते हैं मानने वाले या पीछे चलने वाले, है ना, जैसे किसी लीडर के मानने वाले या किसी मज़हब के मानने वाले, ठीक है। गृहस्थी यानी घर बार, है ना, घर के काम, ये घर की कहानी, ठीक, समझ सकते हैं आप। नक्श हो जाना, नक्श हो जाना मतलब असर होना या दिल में बैठ जाना, ठीक। और यह है फ़ानी, फ़ानी फे अलिफ और नून ये नी, फ़ानी मतलब मिटने वाला, यानी दुनिया की हर चीज़ क्या कहते हैं, फ़ानी है, है ना, यानी मिट जाने वाली है दुनिया की चीज़ें, एक दिन मिट जाएगा सब। कर्ब, कर्ब यानी कर्ब यानी कि नज़दीकी यानी करीबी, ठीक। उसके बाद गाइस मुश्तरका यानी मिली जुली, मुश्तरका मिली जुली, ठीक है। उसके बाद गाइस मुक़द्दस बोलते हैं पाक, पाक, ठीक है, मुक़द्दस, ये सब हिंदी में पवित्र बोलते हैं, वही है ये। तो गाइस इसको पढ़ते हैं, बहुत ही ज़्यादा समझने वाली बात है ये, यहाँ देख सकते हैं आप, ठीक है, गौर कीजिए, ठीक है ना। गुरु नानक हमारे मुल्क हिंदुस्तान के एक अहम रूहानी पेशवा और समाज सुधारक थे। इंसान दोस्ती और मोहब्बत उनका पैगाम था। उन्होंने दुनियादारी छोड़कर खिदमत खल्क का रास्ता अख्तियार किया। खिदमत खल्क मतलब यह है कि you know जैसे कि खल्क क्या है, मखलूक है, यानी अल्लाह ने जितनी भी चीज़ें जानदार बनाए वो सब मखलूक है, यानी उनकी मदद करना, उनके लिए खिदमत करना, उनकी सेवा करना, उसे बोलते हैं खिदमत खल्क, ठीक है, इंसानों की मदद करना, ये सब।
तो गाइस अब देख सकते हैं, सोचिए, बताइए और लिखिए, यानी क्वेश्चन का अब आंसर देना शुरू करते हैं। चलिए फिर देखते हैं इसमें, ठीक है। तो गाइस शुरू करते हैं सिलसिला क्वेश्चन और आंसर का। तो पहला सवाल है, हमारा मुल्क किस तहजीब का नमूना है? ठीक है, तो गाइस देखिए सवाल नंबर you know one का जवाब नंबर वन, हमारा मुल्क गंगा जमुनी तहजीब का नमूना है। सवाल नंबर दो है गाइस, गुरु नानक की पैदाइश कब और कहाँ हुई थी? तो जवाब नंबर दो है, गुरु नानक की पैदाइश सन चौदह सौ उनहत्तर में दरियाए रावी के किनारे आबाद एक गांव तलवंडी में हुई थी। ठीक है गाइस, सवाल नंबर तीन है, गुरु नानक का दिल काम में क्यों नहीं लगता था? तो जवाब नंबर तीन है, गुरु नानक का दिल काम में इसलिए नहीं लगता था क्योंकि उनको ये लगता था कि दुनिया और दुनिया की हर चीज़ फ़ानी है। फा फा बोलना है ना, फा नहीं बोलना है, फ़ानी है। फ़ानी बोलते हैं जो हमेशा ना रहे, ठीक है, यानी जो मिट जानी एक दिन, उसे फ़ानी बोलते फ़ानी बोलते हैं। सवाल नंबर चार गाइस, गुरु नानक की तालीमात क्या है? तो जवाब है सवाल नंबर चार का, गुरु नानक की तालीमात ये हैं कि हमें ज़ात पात की बिना पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। उन्होंने औरतों को बराबरी के हुकूक देने की भी बात की। अब देखते हैं सवाल नंबर पाँच है गाइस, you know Guru Nanak की तालीमात किस किताब में जमा की गई हैं? तो गाइस देख लीजिए जवाब नंबर पाँच है, पाँच है गुरु नानक की तालीमात यानी टीचिंग्स, तालीमात गुरु ग्रंथ साहिब में जमा की गई हैं। ठीक है, गुरु ग्रंथ साहिब क्या है? एक बुक है, ठीक, बुक का नाम है। सवाल नंबर चार है गा, छः है गाइस, यानी आखिरी, गुरु नानक आखिर में कहाँ आबाद हुए? जवाब नंबर छः है, गुरु नानक आखिर में करतारपुर में आबाद हुए, जिसे आजकल डेरा नानक साहिब कहते हैं। और ये करतारपुर कहाँ है? You know India और पाकिस्तान के बॉर्डर में है और ये पाकिस्तान के उसमें हद में आता है, ठीक है। तो गाइस ये रही कहानी, अब हम आगे बढ़ते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से you know खाली जगहों को सही लफ्ज़ों से पुर कीजिए, ठीक है। तो ये है यहाँ पर फ़िक्रमंद, फ़कीरी, गंगा जमुनी, लंगर, तहरीक, ठीक है। तो पहला है हमारा मुल्क गंगा जमुनी तहज़ीब का नमूना है। नमूना एक तरह से बोलते हैं, इंग्लिश में इसका वर्ड है सैम्पल, या एक तरह से एग्जाम्पल भी कह सकते हैं। वैसे सैम्पल असल वर्ड है इंग्लिश, ठीक। उसके बाद गाइस यू नो दूसरा है भक्ति भक्ति तहरीक के नाम से भी एक तहरीक चली थी, ठीक है। तीसरा गाइस, गुरु नानक के वालिद उनकी तरफ से बहुत फ़िक्रमंद रहते थे। फ़िक्रमंद, मंद का मतलब जब हम अपनी मीनिंग में लेते हैं तो फ़िक्र करने वाला या फ़िक्र जिसको हो वाला वाला हो जाता है, फ़िक्र करने वाला है ना, फ़िक्रमंद हो गया। उसके बाद गाइस चौथा है, उन्होंने घर बार छोड़कर फ़कीरी अख्तियार कर ली। फ़कीरी यानी कि एक तरह से यू नो पीर फ़कीरी होती है ना कि खुदा के लिए काम करना और दुनियादारी छोड़ देना, ये सब चीज़ें, पैसा, दौलत, ज़मीन जायदाद, ये सब चीज़ों बिल्कुल छोड़ देना। अब गाइस देखते हैं पांचवा, ठीक, गुरु नानक ने इस बात पर जोर दिया था कि उनके मानने वाले लंगर में खाना खाएं, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे से इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए। मुतज़ाद बोलते हैं एंटोनिम या अपोजिट वर्ड्स, ठीक है, विलोम शब्द जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ पर हम बताते हैं, मोहब्बत का है मुतज़ाद नफ़रत, ठीक है, अमन का फसाद, जुनूब का शमाल, खरा का खोटा, नफ़े का नुकसान, आबाद का यू नो वीरान भी है, बर्बाद भी है, आबाद का वीरान कर दो, ठीक है, बर्बाद भी कहते हैं कुछ लोग, तो जो मैम आपसे कहें वही लिख दीजिएगा। आबाद का बर्बाद भी होता है लेकिन वीरान भी होता है। इंसान का यू नो हैवान, शुरू का ख़त्म, कुछ लोग शुरू का आखिरी भी लिखते हैं लेकिन आप ख़त्म लिखिए, छोटी क्लास है आपकी, ठीक। उसके बाद गाइस आगे देखते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, you know that very well. So guys इसमें देख सकते हैं नीचे दिए हुए जुम, नीचे दिए हुए जुमलों को पढ़िए और उनमें से इस्म यानी कि नाउन और ज़मीर यानी कि प्रोनाउन तलाश करके खाली जगहों में लिखिए, ठीक है। तो अब बात आती है यहाँ पहला, ठीक है, गुरु नानक की पैदाइश तलवंडी गांव में हुई। तो गुरु नानक क्या है, इस्म यानी नाउन है, और तलवंडी एक जगह का नाम है, ये भी इस्म है, ठीक है। इस ये क्या है, प्रोनाउन है यानी कि ज़मीर है। गांव को अब ननकाना साहब कहते हैं। ननकाना साहिब क्या हो गया, ये भी ये नाउन हो गया और ये प्रोनाउन हो गया यानी कि ज़मीर हो गया, ठीक है। गांव भी देखिए, गांव भी क्या है, गांव वर्ड एक तरह से ये भी इस्म है, लेकिन यहाँ पे किसी नाम को, यानी कॉमन नाउन है ये, लेकिन हमें ख़ास नाउन की बात यहाँ पे जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ कर रहे हैं, ठीक है। तो जितना मैं लिखूँगा उतना आप लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखिए बड़ी बहन के नाम पर उनको नानक कहने लगे, ये नानक हो गया एक, ठीक है। उसके बाद साहिब और उन्हें खेल का, खेल कूद का शौक़ नहीं था, ठीक है, तो उन्हें एक हो गया, ठीक है, ज़मीर। जब जेब खर्च के पैसे भी, पैसे भी यहाँ पे क्या है, नाउन ही है, लेकिन फ़िलहाल आप इसको मत लिखिएगा। जेब खर्च के पैसे भी वह, वह हिंदी में बोलते हैं, उर्दू में वो बोलते हैं, वो है ना, तो वो क्या है, ज़मीर है, ज़रूरतमंदों में तकसीम कर देते थे। इसके बाद गाइस छठा है उन, यानी कि उन क्या है यहाँ पे ज़मीर है, का दिल दुनियादारी में नहीं लगता था, ठीक है। तो गाइस आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, you know. उसके बाद देखिए ये है सही बयान के साथ, तो मैं यहाँ लिख दिया हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ लिख दिया है इस्म तलवंडी है, ननकाना साहिब है, नानक है, और ज़मीर में मैंने क्या लिखा है, उन लिखा है, इस लिखा है, उन्हें लिखा है, वह लिखा है, उन दोबारा लिख दिया है, एक ही बार लिखना, ठीक है, बार बार मत लिखना। उसके बाद ये सही बयान के सामने राइट और गलत के सामने रॉन्ग, यानी कि इसका कट्टम का निशान लगाइए। कट्टम भी कुछ लोग बोलते हैं, पता नहीं क्यों बोलते हैं, I don't know. पहला है, हमारे मुल्क में बहुत से मज़हबों के मानने वाले रहते हैं, रहते हैं, कुछ लोग रहते भी बोलते हैं ना जल्दीबाजी में, तो ये है सही बात है ये। उसके बाद देखते हैं अगला, गुरु नानक की पैदाइश किसान के घर में हुई थी, है ना, तो ये गलत है, वो किसान नहीं थे बल्कि मुंशी वगैरह कुछ और थे, है ना। और आपको ये मालूम करना है कि क्या थे, तो आपको ये पूरी रीडिंग करनी पड़ेगी, जो कि मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई है वीडियो। तीसरा है गाइस, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आप देख पा रहे हैं, गुरु नानक को जो पैसे मिलते थे उन्हें अपनी ज़ात पर ख़र्च कर देते थे, ठीक है गाइस, आप बहुत ही अच्छे से समझ पा रहे हैं, ये भी रॉन्ग है, है ना, अपनी ज़ात पर नहीं करते थे बल्कि दूसरों की ज़ात पर करते थे। गाइस यहाँ ज़ात से मतलब है यानी ख़ुद पर, है ना, ज़ात यानी ख़ुद पर, ज़ात से ही तो ज़ाती बना है यानी निजी। तो अगला है गाइस, गुरु नानक का दिल दुनियादारी में नहीं लगता था, ये बात सच है, राइट लिखा है, ठीक है, इन्होंने गलत किया है, राइट करना आप। पांचवा है, गुरु नानक आखिरी वक्त में तलवंडी में गांव में आए, जबकि ये करतारपुर आए थे, तो ये गलत हो गया, ठीक है। छठा है गाइस, ननकाना साहिब दिल्ली के पास वाक़ है, ननकाना साहिब दिल्ली में नहीं है बल्कि पाकिस्तान में है कहीं, ठीक है। तो अब गाइस देखते हैं, पाकिस्तान में करतारपुर में है, ठीक है। अब देखते हैं गाइस, यह है you know that very well, सबक में एक लफ्ज़ आया है फ़िक्रमंद, है ना, यानी फ़िक्र करने वाला, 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 मंद मतलब समझ लीजिए एक तरह से कि जब मीनिंग में अपनी मीनिंग इसकी लेंगे तो हम लिख देंगे लास्ट में वाला। ये फ़िक्र और मंद से मिलकर बना है। आप भी मंद लगाकर पांच अल्फाज खाली जगहों में लिखिए, जैसे दौलतमंद यानी दौलत वाला, ज़रूरतमंद यानी ज़रूरत वाला यानी नीडी। अब गाइस देखते हैं, हौसलामंद यानी हिम्मत वाला, गैरतमंद यानी शर्म वाला या गैरत वाला, अक्लमंद आइन काफ लाम मीम नून दाल, अक्लमंद यानी अकल वाला या दिमाग वाला या समझदार।
एहसानमंद यानी एहसान मानने वाला, ठीक है। उसके बाद का है अगला है हाजतमंद यानी ज़रूरतमंद। ज़रूरतमंद का दूसरा वर्ड हाजतमंद है, ठीक है। है अलिफ हा जीम ते जत, हाजतमंद यानी हाजत वाला या नीडी पर्सन, ठीक। उसके बाद का आगे देखते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। यहाँ पे कुछ देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से ये लिखे हुए हैं, सफ़र, तहरीकात, हुकूक। तो ये कहते हैं गाइस, मैं आपको ये मेन बात बताना ये चाहूँगा, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को सही खानों में लिखिए। तो आप ये पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद मैं यहाँ आंसर लिख दे बोल देता हूँ, ठीक है। ये है वाहिद सफ़र है, ख़ादिम है, तालीम है, ठीक है, वाक़या है, आदत है, है ना, दफ्तर है, पैगाम है, ठीक है। उसके बाद guys you know that very well, इधर लाते हैं प्लूरल वाला कौन सा है, देखिए प्लूरल यानी जमा, जमा यानी प्लूरल, ठीक है, बहुवचन हिंदी में बोलते हैं। तहरीकात जमा वाली लिस्ट वर्ड्स हैं ये देखिए जो इसमें से निकाला हमने, है ना। तहरीकात, हुकूक, इंतज़ामात, इंतज़ाम का इंतज़ामात होता है ना। बच्चों, वैसे बच्चे होता है लेकिन बच्चों में चल जाता है उर्दू में, ठीक है। उसके बाद का इस यू नो ज़िम्मेदारियाँ, ज़ाल है ये जो कि ये लिखा है। मज़ाहिब, ठीक है, मज़ाहिब, मज़हब का मज़ाहिब होता है वो ये वाला है, ठीक है। फ़ुकरा यानी फ़कीर का प्लूरल फ़ुकरा हो गया, ठीक है, और ये ये है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आगे देखते हैं क्या है, है ना। गुरु नानक के बारे में पांच जुमले लिखिए, तो मैंने ये लिखा है गाइस, मैं इसको पढ़ देता हूँ। देखिए गुरु नानक, ये सिंगल पॉइंट है, गुरु नानक का दिल दुनियादारी में नहीं लगता था, और ये फुल स्टॉप उर्दू का ऐसे होता है, है ना, यानी ऐसे, ठीक है, हल्का सा लंबा। ये फुल स्टॉप वैसे इंग्लिश में यूँ होता है और हिंदी में लंबा विराम चिन्ह लगाते हैं, ठीक है, इसका नाम ही विराम चिन्ह है। अब गाइस गुरु नानक एक रहमदिल इंसान थे, ये दूसरा सेंटेंस था गाइस जो हमने पढ़ा। गुरु नानक एक समाज सुधारक थे, ठीक गाइस, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आप समझ पा रहे हैं, मैं भी समझ पा रहा हूँ कि आप समझ पा रहे हैं। गुरु नानक ने घर बार छोड़कर फ़कीरी अख्तियार कर ली, यानी कि घर बार छोड़ दिया और यू नो दुनिया से अलग हो गए एक तरह से, ठीक है। सन सन 1538 में गुरु नानक का इंतकाल हुआ, यानी कि ये दुनिया से चले गए, ठीक है। और गाइस देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुश ख़त लिखिए, यानी कि कहने का मतलब ये है गाइस कि यहाँ पे ननकाना लिखना है, तो देखिए मैं लिख लिख के एक एक बार बता देता हूँ, ठीक है। ननका ननकाना है ना, ऐसे ही सब लिखेंगे ननकाना। वाक़, वाक़ यानी कि मौजूद होना, ठीक है। ज़रूरतमंद, तो ज़रूरतमंद है ना, इस तरीके से लिखेंगे गाइस। जैसे वर्ड बड़ा है ये छोटा है तो छोटा लिखेंगे वर्ड, है ना। सिलसिला, सिलसिला यानी कंटिन्यूटी, और मुक़द्दस यानी कि पवित्र या पाक।
ठीक है, इस, इस तरह से आप पूरा भर देंगे, एक दो तीन चार, है ना, चार लाइनें हैं, भरनी है पूरी यहाँ तक। और आगे देखते हैं, you know आगे अगला चैप्टर है, इसको हम पढ़ेंगे और इसके कुछ आंसर्स भी कराएंगे। रीडिंग प्रैक्टिस पहले कराते हैं हम, हमारा जो तरीका है पहले रीडिंग प्रैक्टिस की वीडियो डालते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज की। तो गाइस चलिए फिर होती है आपसे मुलाकात, नेक्स्ट टाइम आपसे मिलेंगे। चलिए फिर मिलते हैं और हमारे चैनल Urdu With Zia को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उन तक पहुँचाएँ जिसके पास ये बुक है या जो उर्दू पढ़ना लिखना जानना चाहते हैं। ठीक है, चलिए फिर अल्लाह हाफिज़।